तो प्याज की स्तती बहुत खराब छे, कई नी मिल पाई रहो आई प्याज मा, दुई एकड़ मा प्याज लगायल छे तो दस कट्टा प्याज भी निकलाई रही जो भी चे ते घर सी लई जाई रही सब, घर चो लगाऊना का बाद भी ग्वाटो भोच चली रहो पहले भी निकूसता, आमने भी निकूसाई, दुई जाज रुपे तटो भ्याज भी क्या दमन भी निकूसता इस बार प्याज के भाव काफी कम है और किसानों किसान सभी किसान बड़े दुखी है जिस प्रकार से उन्हें इस बार उमीद थी प्यास से वह भर पाए उनकी होनी पायेगी क्योंकि मोसम ने भी मात दे दी और भाव ने भी किसानों को काफी हद तक परिसान किया है जिस तरह गेहू का समर्थन मुल्य फिक्स हुआ है उसी प्रकार प्याज का भी एक समर्थन मुल्य फिक्स होना चीए ताकि किसानों को किसी प्रकार से असुविधान हो और जो प्याज की मुख्य फसल है उसकी भरपाई उसकी लागत और जो भी खर्चा है वो मेंटेन होता रहा है और किसान को कुछ हद तक मुनाफा भी रहे प्रिमत कर्ण बास